ब्लैडर सिस्टम क्या शामिल है? आपकी किट में एक सॉयर फिल्टर, या तो सॉयर स्क्वीज या सॉयर मिनी, एक गंदे पानी का ब्लैडर, नली, ब्लैडर से नली का एडाप्टर, नली से फिल्टर का एडाप्टर शामिल है, जो स्क्वीज फिल्टर के साथ के लिए है और मिनी फिल्टर को नहीं। एक टंग एडाप्टर, सफाई प्लंजर और एक सफाई वाला कपलिंग। जरूरी। फिल्टर को संभालने से पहले साबुन और पानी से हाथ धोना याद रखें। जोड़ने के निर्देश। पहला चरण, दोनों तरफ होज एडॉप्टर लगाकर नली को जोड़ें। दूसरा, एडॉप्टर को फिल्टर करने के लिए फिल्टर को नली पर कस दें। यह ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि यदि आपके पास सॉयर मिनी फिल्टर है तो आपको फिल्टर एडॉप्टर में नली जोड़ने की आवश्यकता नहीं होगी क्योंकि नली सीधे फिल्टर के इनफ्लो स्टेम से जुड़ जाएगी। जब तक ब्लैडर पानी से भर न जाए नली जोड़ने की प्रतीक्षा करें। पानी छानना। पहला चरण, निश्चित करें ब्लैडर के नीचे की छोटी टोपी पर पेंच लगा हो। फिर बड़ी टोपी को हटा दें और ब्लैडर को पानी से भर दें। प्रवाह दर को बेहतर बनाने में मदद के लिए किसी भी गंदे पानी को कपड़े या टी शर्ट से फिल्टर कर लें। बड़ी टोपी को ब्लैडर पर कस लें। दूसरा कदम, ब्लैडर को उल्टा पकड़े और छोटी टोपी हटा दें। फिर छोटे छेद पर फिल्टर के साथ नली सिस्टम को कस दें। तीसरा कदम, नली को सिकुड़ने से बचाने के लिए टंग एडाप्टर को ब्लैडर की गर्दन से जोड़ दें। आप ब्लैडर को हैंडल से लटका या चपटे तल पर रख सकते हैं। ब्लैडर और फिल्टर की दूरी जितनी अधिक होगी, पानी उतना तेजी से बहेगा। चौथा चरण, ढक्कन को ऊपर रखकर खोलें, फिर पानी के प्रवाह के लिए फिल्टर को नीचे करें। फिल्टर करने के बाद फिल्टर को ऊपर उठाएं और ढक्कन को बंद कर दें। क्लीनिंग प्लंजर से बैकवाशिंग। पहला कदम, एक आखिरी कप पानी छान लें। दूसरा कदम, सफाई प्लंजर को फिल्टर किए गए पानी से भरें। तीसरा कदम, ब्लैडर से नली निकालें, फिल्टर की केप को हटाएं और प्लंजर को फिल्टर की नोक पर डालें।
फिल्टर को उचित निपटान स्थान पर बलपूर्वक बैकवाशिंग के लिए अपने हाथ की हथेली का उपयोग करें। तीन बार दोहराएं या जब तक साफ पानी न निकल जाए। बैकवॉश किया पानी त्याग दें। फिल्टर पर टोपी दोबारा लगाएं। सफाई कपलिंग के साथ बैकवॉशिंग जरूरी। यह चरण केवल आउटपुट की ओर पर थ्रेड वाले फिल्टर पर लागू होता है, जैसे सॉयर स्क्वीज और सॉयर डुअल थ्रेडेड मिनी। चरण एक एक साफ प्लास्टिक की बोतल में फिल्टर किया हुआ पानी भरें। दूसरा कदम, ब्लैडर से नली निकालें। सफाई कपलिंग को फिल्टर के पीने वाले हिस्से पर कस दें। फिर फिल्टर किए गए पानी की बोतल को सफाई कपलिंग पर कस दें। तीसरा चरण, बोतल को उल्टा कर दे और फिल्टर को बैकवॉश करने के लिए जोर से निचोड़े। तब तक दोहराएं जब तक साफ पानी आसानी से निकले। बैकवॉश का पानी त्यागे। प्रवाह दर को बनाए रखने के लिए फिल्टर को हर दिन साफ करें। फिल्टर को साफ किए और बैकवॉश के बिना सूखने से बचाएं। जरूरी। जब उपयोग में न हो तो फिल्टर को धूप से दूर रखें और सुनिश्चित करें कि फिल्टर जम न जाए।